नमस्कार मित्रों, मैं ये वीडियो उन लोगों के लिए प्रेषित कर रहा हूँ या उनको सीधे सीधे समझा रहा हूँ या आगाह कर रहा हूँ कि जो लोग कोरोना पे ज्ञान बांट रहे हैं, जो लोग इधर उधर से पता नहीं कौन सा चैनल, पता नहीं किसकी कई बात को एडिट कर करके या उनके द्वारा कही गई बातों को समाज में फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको मालूम है आप इंसानियत के खिलाफ कितना बड़ा काम कर रहे हैं। आप भले अपने आप को कितना ही बड़ा एक्टिविस्ट समझते हो, आप अपने आप को बहुत बुद्धिजीवी समझते हो, मैं आपकी बुद्धि को दो कौड़ी की मानता हूँ। बिल्कुल खरी खरी बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद कोरोना से प्रभावित हुआ हूँ। मैं चार दिन तक वेंटिलेटर पर रहा हूँ। मैंने आठ लीटर पर डे, मतलब आठ लीटर ऑक्सीजन पे मैंने मेरी लाइफ को झेला है। मुझे मालूम है वेंटिलेटर क्या होता है, मुझे मालूम है परिवार के किसी व्यक्ति का चला जाना क्या होता है। मैंने मेरे बड़े भाई को खोया है, पारस जी बोरखेड़ा वालों को, मैंने मेरे सगे जीजा जी को खोया है। क्या ज्ञान की बातें करते हो? अनमेच्योर्ड पर्सन हो आप सब लोग। पता नहीं कौन से दुआ सलाम चैनल से कोई वीडियो उठा के लिए आए, पता नहीं कौन से किस कोरोना बीमारी को इस्लाम से जोड़ दिया, पता नहीं कौन सी कोरोना बीमारी को कांग्रेस से जोड़ दिया, पता नहीं कौन सी इंजेक्शन को नरेंद्र मोदी से जोड़ दिया, पता नहीं कौन सा किस रैली से जोड़ दिया। अरे क्या औकात है आप लोगों की। आप वही लोग हैं ना जो पंद्रह रुपए की दारू की थैली में वोट देते हो, बिक जाते हो एक जाति के खातिर, क्योंकि सामने तीन उम्मीदवार खड़े हैं और वो जाति का चूंकि सामने जाट उम्मीदवार है तो मैं तो जाट हूं इसलिए जाट ही को वोट दूंगा। क्या बात, क्या हक है आपको इस तरीके का कोरोना जैसी महामारी के समय में आपको ये अफवाहें फैलाने का कि वैक्सीन लगाने से तो आदमी मर जाता है? या सरकार ने क्यों सरकार मंदिर बना रही है, क्यों सरकार ये काम कर रही है, क्यों सरकार सड़कें बना रही है, क्यों सरकार बड़े बड़े पुलिया बना रही है, हॉस्पिटल क्यों नहीं बनाती? कौन मना कर रहा है आपको हॉस्पिटल बनाने के लिए? और ये इस तरीके का जो ज्ञान बांट रहे हैं ना, चलो शुरुआत मैं करता हूं, आप लोग लेके आइए चंदा। ये इस तरीके के जो फर्जी वीडियो बना रहे हैं ना, वो लोग समाज के दुश्मन हैं। मैं खुला चैलेंज करता हूं आपको, आप लेके आइए जितना पैसा, उसके बराबर पैसा मैं इकट्ठा करके दूंगा आपको। है कोई माई का लाल? कीजिए हिम्मत। ये इस्लाम के खिलाफ बीमारी है, हिंदू धर्म के खिलाफ बीमारी है, ये सरदारों के खिलाफ बीमारी है, ये नरेंद्र मोदी का षड्यंत्र है, ये अशोक जी गहलोत का षड्यंत्र है। अरे क्या बातें कर रहे हो तुम लोग? तुम्हें मालूम है तुम बहुत बड़े पाप के भागी बन रहे हो। और ये जो तुम्हारी प्री मैच्योरिटी है ना, ये प्री मैच्योरिटी, मैं तो कहता हूं ईश्वर ना करे, अल्लाह ना करे, वाहेगुरु ना करे कि जिस दिन तुम्हारे घर से लाश उठेगी, जिस दिन उस सफेद थैले में सिलाई किया हुआ वो चैन लगी हुई जो डेड बॉडी उठेगी और आपको उस डेड बॉडी को टच भी नहीं करने दिया जाएगा, उस दिन पता चलेगी आपको अपनी औकात।
उस दिन पता चलेगा ये फर्जी फर्जी वीडियो डालने का और ये इस तरीके की सोशल मीडिया पे बादशाह बनने का। अरे वाह यार, अक्कल के दुश्मनों, जरा समझो, इस समय सिर्फ़ तीन चीज़ों की ज़रूरत है। नंबर वन, सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है सोशल डिस्टेंसिंग, एक दूसरे व्यक्ति से दूर रहना। मैं तो कहता हूँ, सरकार कहती है दो गज दूरी, मैं कहता हूँ आप चार गज दूरी रखिए यार, क्या तकलीफ। दूसरा, अगर आपको बचाएगा तो ये मास्क बचाएगा। बोले नहीं साहब, मैं तो फला धर्म से वास्ता रखता हूँ, इसलिए मैं तो मास्क नहीं लगाऊँगा। तुम भी दो कौड़ी के, तुम्हारा धर्म भी दो कौड़ी का। अगर तुम हिंदू होके, इस्लाम को मानने वाले मुसलमान होके, वाहेगुरु को मानने वाले सिख होके और गॉड को मानने वाले ईसाई होके, अगर इसको, इस मास्क को अगर किसी धर्म से जोड़ रहे हो तो इसका मतलब तुम उस धर्म में फर्जी हो, फर्जी हो, फर्जी हो। तुम्हें कोई इल्म नहीं है उस धर्म में का मालूम। तुम ना नमाजी हो, ना प्रार्थना करने वाले हो, ना इबादत करने वाले हो, ना लंगर चखने वाले आदमी हो। शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को। किस तरीके की बातें कर रहे हो ऐसे दौर पे। सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखिए, मरीज को हौसला दीजिए, जहाँ तक संभव हो किसी मरीज की मदद कीजिए, टीकाकरण में भाग लीजिए। पूरी दुनिया पागल है क्या कि तुम ही ने लोगों ने ठेका ले रखा है क्या दिमाग का कि नहीं ये करो ये हो जाएगा, वो करो वो। अरे हद हो गई यार, ऐसे छद्म धर्मों से और ऐसे लोगों से देश दुखी हो गया यार तुम लोगों जैसे। और मैं आप बिल्कुल ईमानदारी से बात कर रहा हूँ। अभी तो क्या हुआ, तुम जैसे फर्जी वीडियो डालने वाले और सोशल मीडिया पे इस कोरोना को कांग्रेसी और बीजेपी के बताने वालों, भगवान नहीं करे वो दिन आए कि तुम्हारे घर से लाश उठे, तो तुम्हारे घर से लाश उठे कोरोना से, इससे पहले संभल जाओ, सुधर जाओ, मास्क लगाना शुरू कर दो, सोशल डिस्टेंसिंग पूरी रखो और अफवाहें फैलाना बंद कर दो। मैं केवल तीन चीज़ों के लिए आप लोगों से निवेदन कर रहा हूँ, अगर करोगे तो जिंदा रहोगे, नहीं तो मर जाओगे, खत्म हो जाओगे। पहले भी पीढ़ियाँ खत्म हो गई, सिकंदर खत्म हो गया, तुम किस खेत की मूली हो। धन्यवाद।